आप सभी को नमस्कार। मैं sandeep sharma आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। आप सभी का स्वागत करता हूँ। स्वागत प्रियजन उर्जन है, आज आपका अभिनंदन है, अर्पित प्राणों का चंदन है, स्वागत प्रियजन उर्जन है। आप सभी का और आप सभी की उपस्थिति को प्रणाम करता हुआ मैं sandeep sharma आज का काव्य पाठ प्रारंभ करूंगा। मैं आभारी हूं भाई devendra जोशी जी का, मैं आभारी हूं jansarokarmanch tonk का कि उन्हें, उन्होंने मुझे यहाँ पर काव्य पाठ करने का अवसर प्रदान किया। मैं कोशिश करूंगा कि आप तक अपनी भावनाएं प्रस्तुत कर सकूं अपनी रचनाओं के माध्यम से। तो मैं शुरू करता हूं आज का काव्य पाठ। सबसे पहले मैं मंगलाचरण के द्वारा अपना काव्य पाठ शुरू करना चाहूंगा। मंगलाचरण के रूप में मैंने एक कविता लिखी है, हम ईश वंदना करते हैं, और इसी कविता के साथ मैं इस काव्य पाठ का प्रारंभ करना चाहूंगा। हम ईश वंदना करते हैं, हम ईश वंदना करते हैं, जीव जगत जो रचते हैं, कण कण में सदा ही बसते हैं, सबके विघ्नों को हरते हैं, हम ईश वंदना करते हैं। हे दीन बंधु, हे जगदीश्वर, हे कृपा सिंधु, हे परमेश्वर, तुम तन में मन में जीवन में शरण जो आए तरते हैं, हम ईश वंदना करते हैं। सब चरण रज के अभिलाषी, उद्धार करो अब अविनाशी, हम शीश धरा पर धरते हैं, हम शीश धरा पर धरते हैं, नमन समन प्रभु करते हैं, हम ईश वंदना करते हैं। सब सुखी विश्व में हो दाता, सब सुखी विश्व में हो दाता, कल्याण सकल निज हो पाता। सृष्टि के स्वामी तुझसे जन, जीवन की आशा रखते हैं, हम ईश वंदना करते हैं, हम ईश वंदना करते हैं। मैंने अभी अभी मंगलाचरण स्वरूप एक अपनी स्वरचित कविता हम ईश वंदना करते हैं, इसका वाचन किया है, गायन किया है, और इसके बाद मैं अपनी अग्रिम कविताओं को यहाँ सुनाने जा रहा हूँ।
अब मेरी कविता जो है, अग्रिम कविता, इसमें कविता क्या है, हमारी प्रकृति से कुछ उपमान चुन करके मैंने यहाँ पर कविता को परिभाषित करने के लिए, कविता को परिभाषित करने के लिए यहाँ पर मैंने कुछ उपमान चुने और वहाँ यहाँ पर शब्दों में उसे पिरोया और आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। कि आखिर कविता क्या है। पंछी की उड़ान कहो या आत्मा का गान, पंछी की उड़ान कहो या आत्मा का गान, सुरों की साधना कहो या हृदय का उत्थान, रस भरी जो सरिता है वही तो कविता है, वही तो कविता है। शब्दों का मेल कहो या वाणी का खेल, मन की भावना कहो या वेदना संवेदना, भावों की जो संरक्षिका है वही तो कविता है, वही तो कविता है। कला संगम कहो या प्रवाह जंगम, भाषा कुशलता कहो या रचना सहजता, अलंकृत सी जो वनिता है वही तो कविता है, वही तो कविता है। मुक्ति का साधन कहो या ईश आराधन, चिंतन मनन कहो या ग्राह्य चित्रण, प्रेरक और जो प्रेरिका है वही तो कविता है, वही तो कविता है। तो इस प्रकार से मैंने कविता को परिभाषित करने की कोशिश की है। बहुत बड़ा रचनाकार नहीं हूं, लेकिन आप तक अपने भावों को पहुंचाने की पूरी कोशिश करूंगा। हमारे कोरोना योद्धाओं ने बहुत अच्छा काम किया और उनके लिए एक गीत प्रस्तुत कर रहा हूं। शत शत नमन हमारा तुमको, दिव्य रूप में आए हो, तम को दूर करे जो ज्योति, ज्योति पुंज बरसाए हो। शत शत नमन हमारा तुमको। मानवता के रक्षक तुम, जन जन की अब आशा हो, जीवन अमृत बरसाने को इस धरा पर आए हो। शत शत नमन हमारा तुमको, दिव्य रूप में आए हो।
तुम विश्व रूप हो विष्णु के, शंकर का डमरू नाद हो, जिससे सृष्टि में रचा बसा, उस ब्रह्मा का मित प्रसाद हो। शत शत नमन मारा तुमको, दिव्य रूप में आए हो। हो उद्धारक भी, जनता निवारक भी, निष्ठावान वीर हो, गाता जन मन जय हो जय हो। शत शत नमन हमारा तुमको, दिव्य रूप में आए हो। तम ज्योति ज्योति पुंज बरसाए हो। शत शत नमन। आज अच्छाई कहीं बुराई के में बोल नहीं रही और वो सब उसका शोषण हो रहा है। ये बुराई के विरुद्ध बोलने का जज्बा साहस हमारे अंदर होना चाहिए और इसीलिए आह्वान में एक कविता लिखी है मैंने, मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। ध्वनि मौन है आज क्यों, ध्वनि मौन है आज क्यों, आह्वान सदा जो करती थी, सिंहों का सा गर्जन था, परवान सदा जो चढ़ती थी। ध्वनि है आज क्यों, आह्वान सदा जो करती थी, सिंहों का गर्जन था, परवान सदा जो चढ़ती थी। अंग अंग स्फुरित करती, अंग अंग स्फुरित करती, मन में जो उत्साह है, सिंधु ज्वार था जिसमें जिसने झोरा और जगाया, वह आज भला है शांत क्यों, वह आज भला है शांत क्यों, वह आज भला है क्लांत क्यों, क्यों है उमंग सोई सोई, क्यों है तरंग खोई खोई, नूतन आशा और जिज्ञासा, नूतन आशा और जिज्ञासा, नित प्रतिष्ठित वह अभिलाषा। पुलकित थी जो किरण भला, क्यों दिखती है रोई रोई, दिग दिगंत से टकराकर गुंजित थी जो इस वसुधा पर, उस ध्वनि के स्वामी तुम हो। आह्वान हो रहा है कवि के द्वारा। दिग दिगंत से टकराकर गुंजित थी जो इस वसुधा पर, उस ध्वनि के स्वामी तुम हो। हे वीर कहाँ हो चले आओ, हे वीर कहाँ हो चले आओ। तो हमें बुराई के प्रति विरोध का भी हमारे अंदर साहस होना चाहिए। वो इसी तरह से यह कविता आपको बता रही है। अब हमारी शिखर यात्रा किस प्रकार से हो, कोई भी व्यक्ति अपनी शिखर यात्रा में किन किन चरणों को पार करे और किस प्रकार से पार करे, हमारा व्यवहार आचरण विचार कैसे हो, इसलिए इसके लिए एक कविता मैंने लिखी है, मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। शीर्षक है शिखर यात्रा। मन की जड़ता त्याग मनुज, तुझे उत्तुंग शिखर है पाना। मन की जड़ता त्याग मनुज, तुझे उत्तुंग शिखर है पाना। माना कातरता करती शिथिल, माना कातरता करती शिथिल, पर विवेक पथ पर जाना। मृदु भावों के गुलदस्ते से, मृदु भावों के गुलदस्ते से सबका सत्कार निभाना। मिलता जो भी पथ में स्नेहिल, बन उसको अपनाना। मिलता पथ में जो भी स्नेहिल, बन उसको अपनाना। कभी राह होगी कठिन, कभी राह होगी कठिन, पर आगे बढ़ते ही जाना। आगे लोग बढ़े तुमसे, हमारे प्रतिद्वंद्वी मिलेंगे, आगे लोग बढ़े तुमसे, पर फिर भी मत घबराना। संघर्षशील जीवन है इसमें, ईर्ष्या द्वेष मत लाना। ठोकर खाने वाले को राही पहले गले लगाना। ठोकर खाने वाले को राही पहले गले लगाना। उच्च शिखर पाना प्रथम किसे अच्छा नहीं लगता। उच्च शिखर पाना प्रथम किसे अच्छा नहीं लगता। पद प्रतिष्ठा का मद कदाचित सब पर ही है चढ़ता। साथ जो चलते उनको अपनी निष्ठा तुम संभलाना। सर्वप्रिय बन परिश्रमी जन ऊपर उठते जाना। सर्वप्रिय बन परिश्रमी जन ऊपर उठते जाना। अपनी छोड़े सबकी सोचे, अपनी छोड़े सबकी सोचे, संसार याद उसे करता। स्वयं बढ़कर मनुज अकेला एकाकी ही विचरता। श्रेष्ठता का भाव एक सद्गुण है दर्शाता। मैं ही श्रेष्ठ, मैं ही मात्र श्रेष्ठ, यह मिथ्याभिमान बताता।
तेरी यात्रा और लक्ष्य उच्च शिखर को पाना। तेरी यात्रा और लक्ष्य उच्च शिखर को पाना, नहीं कोई प्रतिस्पर्धी मग में। तत्व यह है जाना, व्यर्थ चिंता छोड़ जगत की, चिंतन को अपनाना, बाधाओं के पार जाकर खुशियाँ संग मनाना, बाधाओं के पार जाकर खुशियाँ संग मनाना। अब कोरोना काल है और कोरोना काल में हमारे संसार का क्या हाल हुआ, उस परिदृश्य को आपके समक्ष प्रस्तुत करने की कोशिश करूँगा कि हमारी, हम किस तरह से विवश हो गए थे। तो कोरोना और संसार नामक ये मेरी कविता है और इसको मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। काल चक्र ये कैसा आया, जग में छाया भय का साया, बहुत ही छोटे कोरोना ने मानव जाति को धमकाया। बिठा दिया है घर के अंदर, समझता जो खुद को सिकंदर, उस मानव को पाठ पढ़ाया, देखो क्या ये समय है आया। सूनी सड़कें बाजार सुने, गली मोहल्ले घर बार सुने, टकराते थे जहाँ चलते लोग, आज श्वान वहाँ भोगते भोग। बच्चों की किलकारी कैद है, जीवन की फुलवारी कैद है, कैद है तन मन लेकर जन जन, कैदी जो कोयल और उपवन। घर में जो अब कैद हुआ है, मानव को अब खेद हुआ है। अब खेद हो रहा है। घर में जो अब कैद हुआ है, मानव को अब खेद हुआ है। राज था जो धरती पर करता, लाचार है बैठा डरता डरता। बाहर देखता है जब आकर, पूछता न कोई आवाज लगाकर, लगता मानो जग में अकेला, जीवन में ये कैसी वेला। ठहर गई जीवन की धार, ठहर गई जीवन की धार, करेंगे ये संकट भी पार। ये तो विश्वास है हमें। ठहर गई जीवन की धार, करेंगे ये संकट भी पार। मगर मानव अब सोचना होगा, प्रकृति का कोप भोगना होगा।
प्रकृति ही संपूर्ण है प्यारे, खेल दिखाती जो न्यारे न्यारे। जो चाहता है अब उद्धार, जो चाहता है अब उद्धार, कर ले फिर इससे तू प्यार। जो चाहता है अब उद्धार, कर ले प्रकृति से ही प्यार। तो प्रकृति से दूर हम नहीं जा सकते, उसी का अंग है, इसलिए प्रकृति का सम्मान करना और उसकी सुरक्षा करना हमारा दायित्व है। बढ़ते हैं मेरी अगली कविता की ओर। ये कविता लॉकडाउन में मनुष्य कैद है, अंदर ही है, बैठे हुए हैं और पंछियों को शुभकामनाएँ दे रहे हैं और देना भी चाहिए, क्योंकि ये जो संसार है, ब्रह्मांड है, ये जो प्रकृति है, जितनी हमारी है उतनी सब प्राकृतिक तत्वों की है। तो इसमें हम शुभकामनाएँ और अच्छी अच्छी बातें पक्षियों के बारे में बता रहे हैं, किस प्रकार से उन्हें शुभकामना दे रहे हैं और कह रहे हैं। तो शीर्षक है कविता का, मैं कैद हूँ अब मुझसे न डर। पंछी उड़ो और सुख पाओ, पंछी उड़ो और सुख पाओ, उन्मुक्त गगन में पर फैलाओ। पंछी उड़ो और सुख पाओ, उन्मुक्त गगन में पर फैलाओ। कौन पूछेगा कौन देश के वासी, तुम्हें कौन पूछने वाला है? कौन पूछेगा कौन देश देश के वासी, भाषा रंग रूप अर्थहीन वनवासी। हे वनवासी, तुम्हारे लिए कोई भाषा रंग रूप का कोई कोई समस्या नहीं है। उड़कर सुदूर देश तक जाना, सुगंध माटी की फैलाना। उड़कर सुदूर देश तक जाना, सुगंध माटी की फैलाना। आज तुम्हारी यह धरती और आकाश, आज तुम्हारी यह धरती और आकाश, वन उपवन बहता जल और प्रकाश। बरसती बूंदे चोंच में भरना, उफनती नदी से जाकर मिलना, उछलते झरने से बतलाना, फिर शाख पर कुछ सुस्ताना, गीत खुशी के गाते जाना। का जल है तेरे लिए, इच्छा तेरी हो पूर्ण प्रिय। अब अंत में कह रहे हैं कि हमारे घर पे भी आना, क्योंकि हम कैद हैं, अब हमसे डरने की आवश्यकता नहीं है। तो आ बैठ कभी मेरी छत पर, हे पंछी आ बैठ कभी मेरी छत पर, मैं कैद हूँ अब मुझसे न डर। तो ये इस प्रकार से कोरोना काल में चूँकि हम कैद हो गए, पंछी आजाद थे, तो इस प्रकार से मैं कैद हूँ अब मुझसे न डर हम कह रहे हैं, संबोधित कर रहे हैं। अग्रिम कविता मेरी उस व्यक्ति की भावनाएँ हैं जो गाँव से, गाँव में रहता था और उसके बाद ग्रामीण जीवन उसने देखा और उसके बाद वो शहर में आ गया और वो किस प्रकार से अपने गाँव को याद कर रहा है। तो यह मेरी कविता है, इसका शीर्षक है दूर चला आया।
मैं धोरों से दूर चला आया, माटी की खुशबू से दूर चला आया, गुनगुनाती सनसनाती कुछ बतलाती, पीपल की उन पत्तियों से दूर चला आया। गायें चरकर शाम को जब आती थी, खुरों से उठती धूल मेघों सी छा जाती थी। गले की घंटियों का नाद बंधु कुछ ऐसा, मानो मंदिर की आरती ही हो जाती थी। महकते आसमां को छोड़ चला आया, मैं अपने गाँव से दूर चला आया। फिर देखिए किस तरह से वो अपने ग्रामीण जीवन को याद करता है व्यक्ति। दूर दूर तक फैले खेत खलिहान, हरी भरी धरती ऊपर नील वितान, आश्रय स्थल पर्ण निर्मित वह मचान, रखवाली करता अन्नदाता जहाँ किसान। मैं स्वेद सिंचित वसुधा को छोड़ चला आया, स्वेद सिंचित वसुधा को छोड़ चला आया, मैं अपनी मिट्टी से दूर चला आया। चबूतरे पर बैठे निशंक बतलाते लोग। ये मैं परिदृश्य ग्रामीण जीवन का यहाँ उपस्थित करने वाला हूँ। अगर मैं सार्थक हुआ तो अपने आप को धन्य समझूँगा। चबूतरे पर बैठे निशंक बतलाते ही तो स्वयं पुकार पास बिठाते लोग, सादगी जीवन में सहज अपनाते लोग, घावों को मिलकर, घावों को साथ मिलकर सहलाते लोग। निर्मल परिवेश को छोड़ चला आया, मैं अपने आँगन से दूर चला आया। कुएँ का ठंडा पानी मुझे बुलाता है, कुएँ का ठंडा पानी मुझे बुलाता है, तरंगित सरिता का पानी याद आता है। निकट खेतों में गन्नों की वह कटाई, चारागाहों में पशुओं की स्वतंत्र चराई, रम्य उन दृश्यों को छोड़ चला आया, रम्य उन दृश्यों को छोड़ चला आया, मैं अपनी जड़ों से दूर चला, मैं अपने से दूर चला आया। तो ये भाव थे एक ग्राम्य जीवन में जीकर जब शहरी जीवन में व्यक्ति पहुँचा तो किस प्रकार से उसने अपनी भावनाएँ व्यक्त की। मैं एक देशभक्ति की कविता आपके समक्ष प्रस्तुत करूँगा, जिसका शीर्षक ही तिरंगा है, ध्वज के प्रति सम्मान व्यक्त करने हेतु ये छोटी सी कविता आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। होगा सृजन मानवता का, आदर्श क्षितिज छू जाएगा। जन मन को हर्षित करता जब ये ध्वज प्रतिपल लहराएगा, होगा सृजन मानवता का, आदर्श क्षितिज छू जाएगा। ध्वज यही जो मान दंड है, अमर जवानों की आशा। वीरों के तन का गहना है, मातृभूमि की अभिलाषा। याद दिलाता है तिरंगा, वीरों की बलिदानी की। आज हमारी बारी है इस धरती को सजाने की, इस धरती को सजाने की। इस झंडे का मान रहे, यह ध्यान रहे, अभिमान रहे। मेरे प्यारे मित्रों, भारत माँ का सम्मान रहे, भारत माँ का सम्मान रहे। तो इस प्रकार से तिरंगे पर मेरी कविता थी। अग्रिम कविता राजस्थान की माटी से मैं हूँ और राजस्थान की माटी की सुगंध आप तक फैलाने हेतु एक कविता जो है, लंबी कविता है, वो आपके समक्ष प्रस्तुत करना चाहता हूँ। समय भी हो जाएगा तो ये कविता आपके समक्ष में प्रस्तुत कर रहा हूँ। महाराणा प्रताप और चेतक से हम सभी परिचित हैं और उन दोनों के बीच जो स्वामी भक्ति का जो संबंध था, वो उसी को लेकर मैंने यहाँ पर चेतक का मानवीकरण किया है और चेतक के भी उद्गार यहाँ प्रस्तुत करने की कोशिश की है। आप सभी के समक्ष है ये कविता चेतकायन। वीर प्रताप की गाथा जब जब भी गाई जाती, वीर प्रताप की गाथा जब जब भी गाई जाती, रजपूती आन स्वाभिमान की कविवाणी जब है गुण गाती। नतानन हो श्रद्धा से नेत्रों की कोर है भर आती, स्वामी भक्त चेतक की यादें उर को विह्वल कर जाती। स्वामी भक्त चेतक की यादें उर को विह्वल कर जाती।
चारण व्यापारी काठियावाड़ी, चारण व्यापारी काठियावाड़ी तुरंग त्रय मेवाड़ लाया। चेतक त्राटक और अटक की, चेतक त्राटक और अटक की अनुपम थी अति काया। चेतक त्राटक और अटक की अनुपम थी अति काया। मानो जन्मों प्रथम दृष्टि में ही, प्रथम दृष्टि में ही चेतक राणा को था अति भाया। मानो जन्मों के वे साथी अविलंब उसने अपनाया। राणा के मन का मीत वह, माटी से रखता प्रीत वह। चलता था वह सीना ताने, क्षत्रिय धरते केसरिया बाने। राणा का अटूट स्नेह उस पर, वियोग न सह पाता क्षण भर। दोनों प्रेम दोनों का दोनों समान प्रतापी हय, जय राणा चेतक की जय। रजपूती बांकुरों से अनजान, क्षत्रियों को करने परेशान और करने साम्राज्य विस्तार। अकबर आया कर सीमा पार। स्वाभिमान सूर्य जहान अस्त, वीरांगना जोहर की अभ्यस्त। कण कण में शूरता जहां बसती, अरि शोणित सरिता वहां बहती। मान सिंह समझाने जब आया, राणा ने उसे न संग बिठाया। क्षत्रिय तिलक उसने मिटाया, प्रताप उसके संग न खाया। अब प्रताप कहता है मानसिंह को, सेनापति हो रण में आओ, सेनापति हो रण में आओ, अकबर का अब कर्ज चुकाओ। अपनी मिट्टी और माता को लुटा मिटाकर मुख ना दिखाओ। फिर प्रताप कह रहा है, क्षत्रिय धर्म तुम क्या जानो। मानसिंह को यहाँ पर कटाक्ष हो रहा है प्रताप के द्वारा। क्षत्रिय धर्म तुम क्या जानो, स्वाभिमान को क्या पहचानो। मैं नहीं मानता हूं तुम्हें, क्षत्रिय नहीं जानता हूं तुम्हें। ठना युद्ध हल्दी घाटी में, मुगलों ने था घेर लिया। क्षत्रियों की भी फड़की बुझाएं, माटी का सबने त्याग किया। माटी का कर्ज चुकाएंगे नहीं माता, सेना का कर्ज चुकाएंगे नहीं माता तुझे लजाएंगे। हर हर महादेव का करनाद, चले सेनानी होने आजाद। हर हर महादेव का करनाद, चले सेनानी होने आजाद। चेतक आज बड़ा खुश था। अब चेतक की भूमिका यहाँ आएगी। चेतक आज बड़ा खुश था, अवसर बड़ा यह सचमुच था। रण हेतु रानी ने विदा किया, राणा संग उसको तिलक किया।
अब चेतक ये सब देख रहा था तो चेतक के उद्गार यहाँ प्रस्तुत हैं। चेतक रानी को देख रहा, भावातिरेक परिवेश सहा, बेजुबान पर बोलूँ कैसे, विधि बंधन खोलूं कैसे, मस्तक पर चिंता की रेख, विकल क्षत्राणी देख देख, मन ही मन हुंकार भरता, बचाऊँगा उसे मरता मरता, उसे महाराणा प्रताप को। रानी कुछ संभल कर बोली, ज़िम्मेदारी बड़ी हूँ दे रही, मेवाड़ का भार है तुझ पर, आना राणा संग विजयी होकर। अब देखिए चेतक के आंतरिक उद्गार। अरिदल पैरों दले रोदूँगा, अरिदल पैरों दल तले रोदूँगा, साथ न राणा का छोड़ूँगा, साथ न राणा का छोड़ूँगा। तुमने जो मेरा मान रखा, रानी ने तिलक किया था, तुमने जो मेरा मान रखा, आन उसे न भूलूँगा। समर में बढ़ चले वीर, वीर चेतक प्रताप वीर। टाप उसकी जब भी पड़ती, शत्रु श्रृंखला उससे डरती। बड़ा चेतक लिए प्रचंड वेग, मानसिंह डरा भूल आवेग। राणा विराट बढ़ता आगे, भयभीत रिपु भागा जाते, भयभीत रिपु जाता भागे। पाद युगल अब है वरने, पाद युगल अब है वरने, गज मस्तक पर थे गाड़ दिए। प्रताप ने पूरे दमखम से भाले से कई वार किए। महावत मान का भूषाई था, होदे में स्वयं पर स्थायी था। मानसिंह होदे में बच गया। चेतक अडिग नगसा खड़ा, जग देख रहा अद्भुत घोड़ा। अपने अद्भुत रण कौशल का परिचय राणा ने जमकर दिया। चेतक भी फिर कहाँ कम था, गजराज से जा लोहा लिया। राणा ने पूरा ज़ोर लगा, फिर भाले से वार किया। हाय नियति, चेतक फिसला, गज बंधी असी ने घाव दिया। संकट के मेघ दिखाई पड़े, मुगल जो आगे खड़े थे अड़े। परीक्षा घड़ी बड़ी आन पड़ी, चेतक पर सबकी निगाहें गड़ी। खोई सुध-बुध वापस ली, धावन हेतु कमर कसली। प्राणों का फिर फिर कर संचार, पहुँचा पल में रण के उस पार। विश्वास बाँध तीन पैरों पर, था सेवा में अब भी तत्पर। दर्द भूल पवन वेग से दौड़ा, धन्य स्वामी भक्त चेतक घोड़ा।
अब चेतक के मन के बात यहाँ पर युद्ध क्षेत्र में ही यहाँ पर मैंने प्रस्तुत किए मानवीकरण के रूप में। हे युद्ध वीर छत्रसाल महाराणा प्रताप, वचन है चेतक का अजेय रहेंगे आप। रक्त की अंतिम बूंद है जब तक, मान राणा का अक्षुण्ण है तब तक। स्वामी भक्ति की पराकाष्ठा, निरा अश्व सिखा रहा था, आधी से ज़्यादा टांग कटी। वाह चेतक तुम सा न हठी, वाह चेतक तुम सा न हठी। बरसाती नाला बड़ा आया, घिरा संग, मन में संकट साया। गर राणा को पार न पहुंचाया, मैं उनके फिर क्या काम आया। अजस्र बहती रक्तधार भूल, पराजय का पर चुभता शूल। अंतिम क्षण तक दौड़ दौड़, छलांग लगा जा पहुँचा कूल। गिरा चेतक खाकर पछाड़, गिरा चेतक खाकर खाकर पछाड़, मन में पर संतुष्टि थी। राणा ने अंक में धरा शीश, जोड़ी ये बड़ी अनूठी थी। अब चेतक अपने मन के उद्गार फिर से प्रस्तुत कर रहा है। राणा अब मुझे माफ़ करें, राणा अब मुझे माफ़ करें। सांसों की डोर है टूट रही, देखा चेतक ने राणा को, अश्रुधार परस्पर छूट रही। राणा के मन के उद्गार आगे पंक्तियों में प्रस्तुत है। युगो युगों तक याद रखे जाओगे, प्राण प्रिय बहुत याद मुझे आओगे। युगों युगों तक याद रखे जाओगे, हे चेतक तुम्हें युगों युगों तक याद रखा जाएगा। प्राण प्रिय बहुत याद आओगे, पड़ेगा विश्व जब जब भी मेरी जीवन गाथा, होगा चेतक तुमसे ही ऊँचा मेरा माथा, होगा चेतक तुमसे ही ऊँचा मेरा माथा। राणा ने चेतक को स्वजन सा सम्मान दिया, शक्ति सिंह व राणा ने मिलकर संस्कार किया, बनाई समाधि उसकी अनुपम और भव्य, वाजी श्रेष्ठ हुआ अमर पहुँचा गंतव्य, वाजी श्रेष्ठ हुआ अमर पहुँचा गंतव्य। आप सभी का फिर से आभार व्यक्त करता हूँ। आप सभी ने मेरी कविताएँ सुनी, बहुत बहुत धन्यवाद, प्रणाम।